wrestlemania 40 होने वाली है नेक्स्ट ईयर फिलाडेल्फिया में और रोमन रेंस जिनके पास इस समय दो टाइटल्स या बोले कंबाइन करके एक title undisputed WWE universal championship, उनका अपोनेंट कौन होने वाला है। पूरे साल भर से जब से रोमन रेंस ने Cody Rhodes के सामने रेसलमेनिया 39 में सक्सेसफुली अपनी टाइटल्स को डिफेंड किया, उसके बाद से जो रूमर्स हैं और जो डर्ट शीट्स हैं, जो काफी रिलायबल सोर्सेज हैं, उन्होंने यही कहा कि wwe का प्लान बिल्कुल अपना फिक्स है, लॉक है और एक बार फिर से wrestlemania 40 में रोमन रेंस और Cody Rhodes का मैच होगा चैंपियनशिप के लिए। एंड शायद चांसेस इस बार बहुत ज्यादा है कि wwe मैच करवा रही है तो Cody Rhodes अपनी स्टोरी को एंड कर देंगे और रोमन रेंस के सामने वो बन जाएंगे नए अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल चैंपियन। लेकिन जो पूरा लैंडस्केप है, जो पूरा सिनेरियो, वो तब चेंज हुआ जब रॉक आए पैट मैकेफी के शो पर और उन्होंने ये बोला कि ऑलरेडी जो पहले से प्लान्स थे Cody Rhodes के आने से पहले रेसलमेनिया 39 में, वो उनके और रोमन रेंस के मैच के थे और वो खुद खुलेआम सरेआम पब्लिकली बोलते हैं कि वो मैच करने वाले हैं रोमन रेंस के सामने wrestlemania 40 में, जो कि फाइनली होगा जो फैंस एक्सपेक्ट कर रहे थे रेसलमेनिया 39 में। अब इसके बाद से अचानक से एक बहुत बड़ी डिबेट, एक बहुत बड़ा डिस्कशन चालू है कि Roman Reigns versus Cody Rhodes या फिर Roman Reigns versus the Rock, कौन सा मैच wwe Wrestlemania 40 में बुक करेगी रोमन रेंस के लिए। बट क्या अगर wwe कुछ ऐसा करे कि मिक्स में तीनों सुपरस्टार्स आ जाएं और एक ट्रिपल थ्रेट मैच wrestlemania 40 में हो जाए? अगर आपको ये लग रहा है ये बातें बिल्कुल हवा में बोली जा रही है तो आज आपको बड़ी इंटरेस्टिंग चीजें बताने के लिए। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. अब सबसे पहले बहुत सारे फैंस जो हैं वो शिफ्ट हुए Cody Rhodes और रोमन रेंस के मैच से Roman Reigns versus the Rock के मैच की तरफ कि wrestlemania 40 में हमको ये देखना है। रीजन आई थिंक इसके पीछे बिल्कुल ऑब्वियस सा है, बताने की ज्यादा कुछ जरूरत है नहीं, क्योंकि सभी लोग जानते हैं कि अगर रोमन रेंस और द रॉक का मैच होता है तो ये once in a life time match होगा, जैसे जॉन सीना और रॉक का हुआ था। हालांकि वो मैच दोबारा हो गया था तो वो twice in a life time हो गया, लेकिन एक्चुअल में ये वाला match once in a life time होगा Roman Reigns and the Rock के बीच में। और क्योंकि फैंस ये कह रहे हैं कि यार रोमन रेंस और Cody Rhodes वाला मैच तो पहले भी हो चुका है, तो अगर हमारे पास ऑप्शन है कि Roman Reigns and the Rock का मैच हो सकता है तो वही चीज हम देखना प्रेफर करेंगे। और ऐसा नहीं है कि रॉक ऐसे अचानक से उड़ के हवा में आ गए, आप लोग अच्छे तरीके से जानते हो कि जो पूरी ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन चली है रोमन रेंस की ट्राइबल चीफ के एरा में पिछले 3 सालों से, उसमें हमेशा ही जिक्र होता है कि एक मोमेंट पर रॉक आएंगे और वो रोमन रेंस को उनकी असलियत दिखाएंगे कि तू ट्राइबल चीफ नहीं है, इतने टाइम से पिछले सालों से जब तू wwe में आता भी नहीं था या तेरे को पता भी नहीं था कि wwe में कभी वो कंपीट भी करने वाला है, तब से मैं wwe कंपनी को कैरी कर रहा हूं। तो स्टोरी लाइन वाइज आपको पता है Roman Reigns and the Rock के मैच का पूरा पूरा सेंस बनता है, इसमें ज्यादा कोई क्वेश्चन करने वाली बात है नहीं। लेकिन जैसा मैंने आपसे कहा कि क्या wwe इस तरफ देख सकती है कि Roman Reigns, Cody Rhodes and the Rock same match में, और ये ट्रिपल थ्रेट होगा अनडिस्प्यूटेड wwe चैंपियनशिप के लिए। अब देखो, ये मैं बात जो बोल रहा हूं वो ऑलरेडी wrestling world के अंदर डिस्कशन शुरू हो चुका है तब से ही जब से रॉक आए हैं और Cody Rhodes के फैंस के बीच थोड़ा सा नेगेटिव माहौल बना है। और ऐसा नहीं है कि ये पहली बार हो रहा है, अगर आपको रेसलमेनिया 30 अच्छे से याद होगी तो आपको पता होगा कि बटिस्टा ने रॉयल रंबल जीती थी और जो मैच होना था वो मेन इवेंट में बटिस्टा और रैंडी ऑर्टन का था, लेकिन क्योंकि फैन फेवरेट थे डैनियल ब्रायन तो wwe को अपने प्लान्स को चेंज करके अपने ओरिजिनल प्लान्स के हिसाब से ना चलते हुए डालना पड़ा डैनियल ब्रायन को उस मैच में। और उसके बाद जो मैच बना था रेसलमेनिया 30 में चैंपियनशिप के लिए, वहां पर भी डबल चैंपियनशिप थी, वो, वो मैच बना था Daniel Bryan versus Batista versus Randy Orton के बीच में। और अभी यहाँ पर अगर हम फैन फेवरेट सुपरस्टार की बात करें तो सबसे अच्छा बेबी फेस रिएक्शन जिनको मिलता है उन सुपरस्टार्स में से एक है Cody Rhodes. तो इस वजह से इस मैच के होने का सेंस बनता है। और इतना ही नहीं, अभी ऐसा सुनने में आया था कि wwe एक बहुत बड़ी अपनी मीटिंग रखने वाली है जहां पर वो फाइनल डिसीजन लेगी अपना कि उनको रोमन रेंस और Cody Rhodes का मैच करवाना है या फिर Roman Reigns versus the Rock का मैच करवाना है या फिर रोमन रेंस को कैसे बुक करना है रेसलमेनिया में। इस मैच को अगर हम ट्रिपल थ्रेट वाली नजर से देखें तो यहाँ पे इसके नेगेटिव चीजें हैं, सिर्फ एक नेगेटिव चीज जो मुझे नजर आती है वो है Roman Reigns and the Rock का जो मैच है, फैंस देखना चाहते हैं कि एक सिंगल्स कंपटीशन में कंपीट करें। उनको ऐसा नहीं चाहिए कि तीन सुपरस्टार्स मैच में है और फिर वहां पे बात हो रही है, क्योंकि एक क्लासिक अगर ट्रेडिशनल wwe मैच की बात करो तो वो तभी बनता है जब एक सिंगल्स मैच होता है। लेकिन अगर हम इसे ट्रिपल थ्रेट मैच की तरह देखें तो यहाँ पे इतने फायदे हैं जितने फायदे अनार खाने के होते हैं। देखो सबसे पहले तो रॉक सेफर साइड पर होंगे, रॉक के लिए ये वाला मैच वर्क करना ज्यादा ईजी होगा और रॉक शायद हो सकता है ज्यादा अच्छा महसूस करें ट्रिपल थ्रेट मैच में कंपीट करने के लिए। इसके पीछे सिंपल सा रीजन है, आपको पता है जब सुपरस्टार बहुत टाइम से रेसलिंग रिंग से गायब होता है तो उसको रिंग रस्ट होता है। रिंग रस्ट होने की वजह से आपने कई बार ऐसा सुपरस्टार्स को देखा होगा जब कोई सुपरस्टार कम शेड्यूल में होता है wwe के तो फिर उसको टैग टीम मैचेस के अंदर, मल्टी पर्सन मैचेस के अंदर डालते हैं। तो अगर रॉक इस मैच में होते हैं तो हमेशा उनको रिंग में एक्टिव नहीं रहना। काफी हद तक जो मैच है वो Roman Reigns and Cody Rhodes carry कर सकते हैं जैसा उन्होंने इस साल की रेसलमेनिया में किया था। और रॉक इस मैच में काफी लाइट होंगे और उनको ज्यादा प्रॉब्लम भी नहीं होगी, क्योंकि एक बहुत बड़ा कंसर्न ये रहता है कि रॉक अगर इंजरी किसी प्रॉब्लम में आते हैं तो फिर वो उनके लिए और बुरा हो सकता है, क्योंकि wwe से बाहर भी जो उनके प्रोजेक्ट्स हैं वो काफी सारे हैं। इसके साथ साथ ऑलरेडी रेसलमेनिया 39 में जो फैंस हैं वो मैच देख चुके हैं रोमन रेंस और Cody Rhodes का, तो एक ऐसा भी लार्ज फैन बेस है जो चाहता है कि ये वाला मैच उनको दोबारा से नहीं देखना, नो मैटर इस बार रिजल्ट डिफरेंट हो या फिर क्या हो। अगर एक मैच हम रेसलमेनिया में एक बार देख चुके हैं तो रेसलमेनिया जैसे स्टेज पर मैच एटलीस्ट रिपीट नहीं होना चाहिए, जो कि हम कह सकते हैं काफी हद तक सेंस बनाता है। तीसरा रीजन वो है इस मैच में प्रोटेक्ट करके रखना रोमन रेंस को या फिर रॉक को। आपको पता है अगर ट्रिपल थ्रेट मैच होता है तो फिर ऐसा जरूरी नहीं कि जो चैंपियन सुपरस्टार है, जो चैंपियनशिप को डिफेंड कर रहा है उसको ही पिन होना हो। तो अगर रोमन रेंस की इस प्रेस्टीज को, इस रेन को, इसको एंड भी करना है लेकिन थोड़े सेफ तरीके से रोमन रेंस को कम से कम डैमेज पहुंचा के उनको प्रोटेक्ट करके, तो wwe के पास हमेशा ऑप्शन अवेलेबल है किसी और सुपरस्टार को पिन करने का। और इससे रोमन रेंस मैच में चैंपियनशिप हारने के बाद भी सेफ बच जाएंगे। और बहुत सारे लोगों को क्योंकि ऐसा लगता है कि रोमन रेंस का जो ट्राइबल चीफ वाला एरा है, जो उन्होंने इतने टाइम से चैंपियनशिप को रिटेन किया है, अगर वो पिनफॉल के सहारे से हारते हैं तो फिर ये उस चीज के लिए रोमन रेंस के कैरेक्टर के लिए बहुत बड़ा नुकसान है। एक और फायदा इस मैच का ये हो सकता है शायद थोड़ा सा ज्यादा बड़ा सोचना हो गया या फिर एक फैन की नजर से ऐसा लग रहा हो कि भाई कितना चाहिए wwe में हमको एंटरटेनमेंट, लेकिन अपॉर्चुनिटी हमेशा ओपन रहेगी Roman Reigns and the Rock के मैच की एक फ्यूचर किसी रेसलमेनिया के लिए। अब आपको पता ही है रोमन रेंस और द रॉक का मैच जितना ज्यादा डिले होगा इस मैच के ना होने के चांसेस उतने ही हैं। लेकिन अगर wwe के पास ऑलरेडी अपने प्लान सेट हैं तो ऐसा हो सकता है कि ट्रिपल थ्रेट मैच एक future Roman Reigns and the Rock के मैच को सेटअप करने के लिए प्लान किया जा रहा हो। और अगर इस ट्रिपल थ्रेट मैच की बात करें तो ऐसा भी wwe कई बार अपना फॉर्मेट सेट करती है कि जितने सुपरस्टार हम एक मैच के अंदर डाल सके, जितना उसको स्टार से लोडेड बनाएंगे, उतना हमको इसको सेल करने में आसानी होगी। और इस बात में कोई भी शक नहीं है कि सिर्फ कुछ सालों के अंदर ही अपने दूसरे रन में आके कोडी रोड्स ने एक बहुत बड़े wwe के फैन बेस को अट्रैक्ट किया है। मर्चेंडाइज में, लिस्ट में, हर जगह वो ऊपर रहते हैं। मैं अपनी वीडियोस के अंदर आपको कई बार बता चुका हूं। तो इस हिसाब से भी देखा जाए तो ये बेनिफिशियल है। और अगर आगे जाके Roman Reigns and the Rock का मैच wwe प्लान करती है तो रॉक को वो ना सिर्फ wrestlemania 40 में बुक कर पाएंगे और अपना जो रेसलमेनिया उसको एक ग्रैंड सक्सेस बनाएंगे, बल्कि फ्यूचर के एक सिंगल्स कंपटीशन के लिए भी wwe डोर्स अपने हमेशा ओपन रखेगी। तो अगर इस ट्रिपल थ्रेट मैच की पॉसिबिलिटी को पॉजिटिव नोट पर देखा जाए तो बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो कि शायद wwe को कर सकती हैं मजबूर कि वो इसको बुक करें और कोडी रोड्स का फैन बेस, द रॉक का फैन बेस और रोमन रेंस के फैंस आई थिंक इस ट्रिपल थ्रेट मैच से सेटिस्फाई हो सकते हैं। अगर दो अलग-अलग मैचेस wwe नहीं करवा सकती तो क्यों ना कंबाइन करके एक ट्रिपल थ्रेट मैच में इस चैंपियनशिप को डिफेंड किया जाए। एक जो बहुत बड़ा चेंज इस समय wwe के अंदर हायर अप्स में हुआ है वो ये है कि विंस मैकमैन सिर्फ वो इंसान नहीं है जो कि क्रिएटिवली चीजों को बुक करते हैं। तो अगर ये विंस मैकमैन का एरा होता तो मुझे बिल्कुल कोई चांस नहीं लगता कि रॉक और रोमन रेंस के सिंगल्स कंपटीशन के अलावा वो किसी भी मैच को बुक करते। लेकिन क्योंकि अब जो हायर अप्स है उसमें लोग अलग-अलग हैं, काफी सारे लोगों के माइंड्स इसमें लगते हैं, तो इस ट्रिपल थ्रेट मैच के होने की पॉसिबिलिटी डेफिनेटली विंस मैकमैन के एरा में अगर ये मैच होता तो उससे ज्यादा थी। अब बाकी आप मुझे बताओ, आप क्या इस ट्रिपल थ्रेट मैच को देखना चाहोगे या फिर आप supporter Roman Reigns versus the Rock के मैच के, या फिर आप सपोर्टर हो Roman Reigns versus Cody Rhodes के मैच के। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो उसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना ऐसी wwe से जुड़ी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in my next video.